Hello and welcome to my channel Swati's World and Lifestyle. Happy Navratri to all of you. तो फ्रेंड्स, Navratri की ढेर सारी शुभकामनाएँ। Navratri इस समय स्टार्ट हो चुके हैं। अभी मेरी मेकअप सीरीज़ चल रही है कलर्स ऑफ navratri की। तो आज मेरा डे है नाइन और जिसका कलर है पिंक। तो आज मैं पिंक कलर की साड़ी या सूट के साथ मेकअप करने का आसान तरीका आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो में बने रहिए। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। फ्रेंड्स, मेरी चैनल पर जो कलर्स ऑफ navratri की सीरीज़ चल रही है, अगर आपने वो नहीं देखी है तो फ्रेंड्स प्लेलिस्ट मैंने बना दी है, आप यहाँ पे वन क्लिक के साथ सारी वीडियोस को देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। तो उसमें मैंने सारी जो चीज़ें हैं बहुत ही अच्छी तरीके से एक्सप्लेन की हैं, स्टेप बाय स्टेप बताई हैं। बहुत अच्छा मेकअप, parlour like मेकअप बताया है, बीबी क्रीम के साथ मेकअप बताया है, बिना ब्रश बिना मेकअप टूल्स के आप किस तरह का makeup look क्रिएट कर सकते हैं वो बताया है। सारी वीडियोस हैं, आप एक बार विजिट कर सकते हैं। और फ्रेंड्स वीडियोस अच्छी लगती हैं तो लाइक करके शेयर कीजिए अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ में। तो फ्रेंड्स आज की जो वीडियो है वो होने वाली है स्पेशली पिंक कलर की साड़ी या सूट के साथ makeup look. तो फ्रेंड्स आज मैं आ, पिंक कलर की साड़ी के साथ makeup look ये शेयर कर रही हूँ। फ्रेंड्स स्पेशली आज ये बिगनर फ्रेंडली भी है, इसको कह सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स आज की वीडियो में मैंने सारे जो स्टेप हैं ए टू जेड वो सारे बताए हैं। बट फ्रेंड्स इसको मैंने beginners को ध्यान में रखकर बताया है। सारी जो चीज़ें हैं beginners फ्रेंडली हैं कि जो अगर आप नया नया मेकअप करना सीख रहे हैं तो आपके लिए क्या क्या चीज़ें ज़रूरी हैं। फ्रेंड्स ज़रूरी तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं इस मेकअप में, बट फ्रेंड्स ये जो वीडियो है आज का स्पेशली जो वीडियो है वो मैंने beginners को ध्यान में रखकर बनाया है, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें मैंने बहुत सारी चीज़ें शेयर की हैं, किस तरह का makeup look आप क्रिएट कर सकते हैं, किस किस चीज़ों के साथ में और किस किस स्किन टाइप वालों के लिए। तो फ्रेंड्स अगर आप डिटेल वीडियो देखना चाहते हैं मेरे चैनल पर मेकअप की तो मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो सारी जो डिटेल वीडियो है वन बाय वन मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो फ्रेंड्स जिस जिस चीज़ के बारे में भी आपको क्वेरीज हैं वो कमेंट डाउन कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो पिंक साड़ी में मेकअप करने का आसान तरीका।
तो फ्रेंड्स आज हम स्टार्टिंग से अपना स्किन केयर करेंगे। फेस वॉश करने के बाद अपनी स्किन के अकॉर्डिंग कोई भी टोनर अप्लाई कर लीजिए। उसके बाद मॉइस्चराइज़र के लिए अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप क्रीम बेस्ड प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं। अगर ऑयली है तो आप जेल बेस्ड प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं, मींस मॉइस्चराइज़र।
तो इस
समय मौसम थोड़ा सा ड्राई है तो हम जो क्रीम बेस्ड प्रोडक्ट हैं वो यूज़ करेंगे। तो मैं यहाँ पर मॉइस्चराइज़र ले रही हूँ। यहाँ पर डर्माको का मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर लिया है मैंने फेस पे और नेक पे। उसके बाद हम आते हैं अपने प्राइमर पे। तो यहाँ पर ये है ऑयल बेस्ड प्राइमर और ये है जेल बेस्ड सिलिकॉन प्राइमर। तो आप अपनी स्किन के अकॉर्डिंग इसको अप्लाई कीजिए। अगर आपको दोनों की ज़रूरत है तो आप दोनों कर सकते हैं, और अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप ऑयल बेस्ड जो प्राइमर है वो यूज़ कीजिए, और ऑयली स्किन है तो मैट फिनिश वाला जो प्राइमर है ये यूज़ कर सकते हैं।
उसके बाद पाँच मिनट के लिए इसको छोड़ दें। अब आते हैं हम अपने बेस प्रोडक्ट पे। तो आप foundation, BB cream, CC cream कोई सी भी ले सकती हैं दिन के हिसाब से और रात के हिसाब से। तो दिन में आप बीबी क्रीम यूज़ कर सकती हैं, रात में आप बेसिकली फाउंडेशन ले सकती हैं। तो मैंने यहाँ पर सीसी क्रीम ली है लैक्मे की, तो आज मैं इसी से अपना जो बेस है वो सेट कर रही हूँ। तो फ्रेंड्स कोई सा भी आप क्रीम ले सकते हैं अपने बेस को सेट करने के लिए। तो मैंने यहाँ पर अपना बेस बना लिया है सीसी क्रीम से और इसको मैं ब्लेंड कर लूँगी। फिंगर की हेल्प से भी कर सकते हैं आप। और जो प्रोडक्ट होगा उसको आप अपने कानों पर और अपनी गर्दन पर भी लगा लीजिए, अलग से प्रोडक्ट लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं रहेगी। उसके बाद सेट करने के लिए फ्रेंड्स हम दो चीज़ों पर चलते हैं, एक है हमारा ये लूज़ पाउडर और एक है हमारा ये कॉम्पैक्ट। तो फ्रेंड्स ट्रांसलूसेंट पाउडर होते हैं हमारे जो बेस को सेट करने के लिए, और जो टिंटेड पाउडर होते हैं, कॉम्पैक्ट होते हैं, वो हमारे स्किन को एक थोड़ा सा ग्लो भी दे देते हैं, थोड़ा सा कलर भी दे देते हैं। तो ये आप देख सकते हैं आपको किस तरह का जो ग्लो है वो चाहिए। तो मैं यहाँ पर जो लूज़ पाउडर है, ट्रांसलूसेंट पाउडर, वो ले रही हूँ और इस तरह के फ्लफ़ी ब्रश से मैं अप्लाई करूँगी। अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप पफ से अप्लाई कीजिए, अगर ड्राई स्किन है तो आप इस तरह के फ्लफ़ी ब्रश से अप्लाई कर सकते हैं पाउडर को। तो मैंने यहाँ ट्रांसलूसेंट पाउडर लिया है, मैं सिर्फ मेकअप को सॉरी मेकअप बेस को मैं सेट कर रही हूँ। अगर आपको थोड़ा सा और कवरेज चाहिए तो आप कॉम्पैक्ट यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैंने ये सिंपल पेंसिल ली है स्विस ब्यूटी की और ये ब्राउन शेड में ली है, इससे मैं आईब्रोज़ को फिल कर लूँगी और कॉम कर लूँगी, जिससे कि अगर एक्स्ट्रा प्रोडक्ट हमारा लगता है तो वो पूरा ब्लेंड हो जाए अच्छी तरीके से और एक्स्ट्रा प्रोडक्ट निकल जाए। अब हम अपने फेस पर ब्लशर अप्लाई करेंगे। तो फ्रेंड्स अगर क्रीम बेस्ड प्रोडक्ट यूज़ करते हैं तो पाउडर से पहले आपको यूज़ करने हैं, उसके बाद नहीं। अब हमने पाउडर लगा लिया है तो हम पाउडर प्रोडक्ट ही यूज़ करेंगे। तो इस तरह के ब्रशेज़ होते हैं, इनसे कॉन्टोर और जो ब्लशर है वो अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स एंगल ब्रश होता है इस तरह का, तो उससे आप ब्रश है ब्लश है सॉरी वो अप्लाई कर सकते हैं और इस तरह के पॉइंटेड ब्रश से आप कॉन्टोर है वो कर सकते हैं। अगर आपका जो फोरहेड है वो ज़्यादा चौड़ा है तो आप यहाँ पर लगाइए, अदरवाइज़ स्किप कर सकते हैं। और फेस भी अगर आपका नॉर्मल है, पतला है, तो आप इस चीज़ों को स्किप कर सकते हैं, सिर्फ ब्लशर ही अप्लाई कर लें, वही काफ़ी होगा। तो फ्रेंड्स अगर फेस ज़्यादा भारी होता है तो उसको थोड़ा सा शेप में लाने के लिए हम कॉन्टोर करते हैं। अगर नहीं है, आपका पहले से ही अच्छी शेप में है फेस, तो आपको कॉन्टोर की बिल्कुल भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। हल्का सा आप ब्रशर अपने चीक्स पर अप्लाई कर लीजिए इस तरह से। उसके बाद फ्रेंड्स हाइलाइटर जो है वो हम लगा लेंगे। तो वो कहाँ लगाते हैं, तो ये हमारी जो बोन होती है, चीक बोन, इसके ऊपर लगाते हैं इस तरह से, क्योंकि फ्रेंड्स ये जो हमारे उभरे पार्ट होते हैं यहाँ पर रिफ्लेक्ट करती है लाइट, जिससे हमारा जो हाइलाइटर होता है वो रिफ्लेक्ट करता है और हमारी स्किन बहुत ही ज़्यादा ग्लो करती है। तो हम यहाँ पर जो हाइलाइटर है वो लगा लेंगे। फ्रेंड्स अगर रात में जा रहे हैं तो आप लगाइए, अदरवाइज़ दिन में आप इसको स्किप कर सकते हैं।
उसके बाद मैंने यहाँ पर ये अपनी कैमलियन की जो फेस पैलेट है वो ली है और उसी से मैं क्रीज लाइन पर ये शेड अप्लाई करूँगी। तो फ्रेंड्स पिंक शेड है तो हम लाइट और डार्क पिंक के साथ ये makeup look क्रिएट करेंगे। तो मैंने इसको क्रीज लाइन पर अप्लाई कर लिया है और ब्लेंड कर लिया है। थोड़ा सा हम जो कलर है वो आउटर कॉर्नर पर प्लेस करेंगे। फिर उसके बाद मैंने ये डार्क शेड लिया है, इसको मैं क्रीज लाइन से थोड़ा सा नीचे की तरफ अप्लाई करूँगी। तो फ्रेंड्स एक शेडो सा जो है वो क्रिएट हो जाएगा हमारी आँखों पर। तो फ्रेंड्स मैंने पूरे पर नहीं किया है, मैंने आउटर वी पर इसको बनाते हुए ब्लेंड किया है अंदर की तरफ। उसके बाद मैंने ये पिंक शेड है ये लिया है शिमरी, और इसको मैं फिंगर की हेल्प से आप अप्लाई कर सकते हैं या फिर आप किसी ब्रश की हेल्प से इसको अप्लाई कर सकते हैं, फ्लैट ब्रश की हेल्प से। तो फ्रेंड्स बहुत ही नेचुरल सा आपका पिंकिश लुक आ जाएगा आँखों का, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स इसको अप्लाई कर लीजिए अपनी आईलिड पर, जितना भी हमारा ये हाफ सर्कल है यहाँ पर आप इसको अप्लाई कर लीजिए। इनर कॉर्नर से लेकर आप मिडिल से आगे तक जा सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स अब हम चलेंगे लाइनर के लिए। तो फ्रेंड्स अगर बिगनर हैं तो आप स्केच लाइनर जो होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल रहते हैं। इसको हमें सिर्फ स्टैम्प करना होता है इस तरह से। तो फ्रेंड्स आपका जो लुक है वो बिल्कुल तैयार हो जाता है, क्योंकि ब्रश से आपका हाथ सेट नहीं होता है, लेकिन जो इस तरह के आईलाइनर पेन होते हैं ये हमें स्टैम्प कर करके हम इसको बहुत अच्छी तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। जैसा कि आप ये देख सकते हैं, हमें सिर्फ इसको प्लेस करना है, हमें इसको ज़्यादा ड्रैग नहीं करना है, इसको प्लेस करना है, क्योंकि इसका जो पॉइंट होता है वो थोड़ा सा बड़ा होता है। तो इस तरह से हमने लाइनर भी अप्लाई कर लिया। उसके बाद फ्रेंड्स अब हम काजल है वो अप्लाई करेंगे। तो काजल को मैं थोड़ा सा इनर कॉर्नर से आगे बढ़ाते हुए मैं अपनी वाटर लाइन पर ही अप्लाई करूँगी। तो फ्रेंड्स आज हम आ, कोई भी ज़्यादा मोटा काजल अप्लाई नहीं कर रहे हैं, आज हम बिल्कुल लाइट जो काजल है वो लगाएंगे। उसके बाद जो हमारा पिंक ब्रश था उसको आप नीचे लोअर लैश लाइन पर लगा सकते हैं, थोड़ा सा शेड मिल जाता है तो लुक हमारा ओवरऑल अच्छा लगता है इस तरह से। तो दोनों आंखों के नीचे आप इसको लगा सकते हैं। तो जो भी आपने आ, अपने क्रीज लाइन पे लगाया है वो शेड अप्लाई कर लीजिए नीचे।
उसके बाद हम अपने आईलैशेस को कर्ल करके मस्कारे से कोट कर लेंगे। एक से दो कोट आप लगा सकते हैं, मस्कारे पर डिपेंड करता है आपका किस तरह का मस्कारा है। तो आपकी लैशेस भी कर्ल हो जाएंगी और थिक भी लगेंगी। उसके बाद अब चलते हैं हम अपने नेक्स्ट हैक की तरफ। तो फ्रेंड्स लिपस्टिक अगर हमारे पास नहीं है तो हमें क्या करना है, हमने यहाँ पर मैंने प्योर एसेंस का लिप टिंट लिया है, इसको मैं अच्छी तरीके से अपने लिप्स पर अप्लाई कर रही हूँ, तो ये हमारे लिप्स को नरिश भी करेगा। उसके बाद मैंने ये आई शेडो पैलेट लिया है और इसमें से मैंने पिंक जो कलर है वो अप्लाई किया है, क्योंकि इस तरह का पिंक शेड मेरे पास नहीं था साड़ी की मैचिंग का। तो फ्रेंड्स आप भी इस तरह से मिक्स एंड मैच करके अपना जो शेड है वो बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने ये फ्लैट ब्रश पर लिया है।
तीन से चार बार मैंने इसको पिक किया है और उसके बाद बहुत ही अच्छा सा पिंक शेड जो मेरे साड़ी का शेड है वो आ गया है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, अगर आपके पास भी कोई ड्रेस है और उसकी मैचिंग की लिपस्टिक नहीं है तो इस तरह से आप कस्टमाइज लिपस्टिक बना सकते हैं और लगा सकते हैं। थोड़ा सा ये हमारा मैट लुक देगा और बिल्कुल भी लिप्स को ड्राई नहीं होने देगा।
तो ओवरऑल हमें ये बिल्कुल सैटिन फिनिश लुक मिलता है, नॉन ग्रीजी, और आपका जो ट्रांसफ़र प्रूफ लिपस्टिक जो है ये बन जाती है। तो फ्रेंड्स इस हैक को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको लिप्स ज़रा से भी ड्राई लगती हैं तो थोड़ा सा लिप बाम या लिप ग्लॉस आप अप्लाई कर सकते हैं, आपका जो लुक है वो ग्लॉसी लुक हो जाएगा। hairstyle के लिए फ्रेंड्स मैंने सेंटर पार्टीशन करके पीछे एक छोटा सा पफ है वो क्रिएट किया है और उसमें बीच की मांग पे मैं ये जो टीका है इसको सेट कर दूँगी। सेट करने के बाद में फ्रेंड्स मैं बालों का जो साइड का पार्टीशन है वो कर लूँगी इस तरह से, और बालों को टीके के ऊपर से ले जाकर हम इसका बनाएंगे एक ट्विस्टेड ब्रेड। तो फ्रेंड्स थोड़े थोड़े से बाल ले जाकर आपको ट्विस्टेड ब्रेड बनानी है और पीछे के बालों में ले जाकर इसको सेट कर देना है। इसी तरीके से हम दूसरे तरफ के जो बाल हैं वहाँ पर भी पिन लगाकर सेट कर देंगे। तो फ्रेंड्स थोड़े से बाल मेरे गीले हैं, इस वजह से थोड़े से मैसी लुक लग सकता है। और उसके बाद हम अपने कानों के जो इयररिंग्स हैं वो भी पहन लेंगे। और इस तरह की इयररिंग्स और टीके के साथ में आप बहुत ही पतली सी चेन है वो वियर करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा आपका अमेजिंग लुक आएगा। तो friends look is ready. I hope आप लोगों के लिए वीडियो यूज़फुल रही होगी। अगर वीडियो यूज़फुल रही हो तो लाइक शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए किस तरह की वीडियोज़ देखना चाहते हैं मेरे चैनल पर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.